उत्तर प्रदेश की 7 विधानसभा सीटों पर हुए उपचुनाव में बीजेपी ने शानदार जीत दर्ज की है। मंगलवार को घोषित हुए नतीजों में बीजेपी को 6 सीटों पर जीत मिली है। वहीं समाजवादी पार्टी केवल मल्हनी सीट पर जीत हासिल करने में कामयाब हो पाई है। बांगरमऊ, देवरिया, बुलंदशहर, नौगांवा सादात, टूंडला और घाटमपुर में जहां बीजेपी के उम्मीदवारों के सिर पर जीत का सेहरा सजा है, वहीं जौनपुर की मल्हनी सीट पर समाजवादी पार्टी के लकी यादव ने निर्दलीय उम्मीदवार को हराकर जीत हासिल की है। उपचुनाव में जीत के बाद बीजेपी में जश्न का माहौल है। यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ ने जीत का श्रेय पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा के नेतृत्व को दिया है। उन्होंने कहा है कि नतीजों ने एक बार फिर साबित कर दिया है कि मोदी है तो मुमकिन है। सीएम ने कहा कि पीएम मोदी की जनहित योजनाओं पर भरोसा जताते हुए लोगों ने बीजेपी को वोट दिया है। उत्तर प्रदेश विधानसभा उपचुनाव परिणाम घोषित होने के बाद सदन में भारतीय जनता पार्टी और समाजवादी पार्टी की सदस्य संख्या में बढ़ोतरी हुई है। विधानसभा की 7 सीटों पर हुए उपचुनाव के रिजल्ट आने के बाद सदन में भारतीय जनता पार्टी के 6 और समाजवादी पार्टी के 1 सदस्य बढ़ गए हैं। यूपी की 403 सदस्यों वाली विधानसभा में अब बीजेपी के 310, सपा के 49, बीएसपी के 18, अपना दल सोनेलाल के 9, कांग्रेस के 7 और सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के 4 और निर्दलीय समेत अन्य 5 विधायक हैं। रामपुर जिले की स्वार विधानसभा सीट वहां के विधायक अब्दुल्ला आजम के कोर्ट से अयोग्य घोषित होने के बाद अभी खाली है। पश्चिम बंगाल, हरियाणा, राजस्थान, ओडिशा और दिल्ली समेत उत्तर प्रदेश सरकार ने भी पटाखों पर बैन लगा दिया है। उत्तर प्रदेश सरकार की ओर से जारी किए गए आदेश में 13 जिलों मुजफ्फरनगर, आगरा, वाराणसी, मेरठ, हापुड़, गाजियाबाद, कानपुर, लखनऊ, मुरादाबाद, नोएडा, ग्रेटर नोएडा, बागपत, बुलंदशहर में पूरी तरह से पटाखे जलाने पर बैन है, जबकि अन्य जिलों में अब सिर्फ ग्रीन पटाखे ही बेचे जा सकेंगे। पटाखा बैन का यह आदेश फिलहाल 30 नवंबर तक जारी रहेगा। 30 नवंबर के बाद सरकार आगे की समीक्षा कर फैसला लेगी। एनजीटी ने एक आदेश में कहा था कि देश के जिन राज्यों में एयर क्वालिटी खराब की श्रेणी में बनी हुई है, उन राज्यों और शहरों में 9 नवंबर की मध्यरात्रि से लेकर 30 नवंबर की रात तक पटाखों के इस्तेमाल और बिक्री पर प्रतिबंध से जुड़ा एनजीटी का आदेश लागू होगा। जिन शहरों में एयर क्वालिटी मॉडरेट है, वहां सिर्फ ग्रीन पटाखे ही बेचे जा सकेंगे। यूपी में मंगलवार को कोरोना वायरस संक्रमण के 2155 नए मामले सामने आने के बाद ही अब संक्रमितों की संख्या 5,00,1311 हो गई है। पिछले 24 घंटे में संक्रमण से 30 लोगों की मौत भी हुई है। वहीं अब तक कुल 7,261 लोगों की इस महामारी से मौत हुई है। यूपी स्वास्थ्य बुलेटिन के अनुसार प्रदेश में फिलहाल 22,846 लोगों का इलाज चल रहा है। पिछले 24 घंटे में 2,201 कोरोना मरीज ठीक होकर अस्पताल से डिस्चार्ज हो गए हैं। प्रदेश में अब तक 4,71,204 संक्रमित मरीज इलाज के बाद ठीक हो चुके हैं। यूपी सरकार के मेडिकल बुलेटिन के अनुसार पिछले 24 घंटे में सर्वाधिक 5 मौतें लखनऊ में हुई हैं।
जबकि मेरठ में 3 लोगों की मौत हुई है। वहीं वाराणसी, आगरा, अयोध्या, जौनपुर, सिद्धार्थनगर और मैनपुरी में 2-2 लोगों की मौत हुई है। नए संक्रमितों में सबसे अधिक मामले मेरठ में 197, लखनऊ में 171, गौतम बुद्ध नगर में 119 और गाजियाबाद में 108 मामले मिले हैं। उत्तर प्रदेश में बदमाशों का इनकाउंटर लगातार जारी है। बुधवार तड़के ग्रेटर नोएडा में हुई मुठभेड़ में एक बदमाश पकड़ा गया है। उसके पांव में गोली लगी है, जबकि दूसरा बदमाश अंधेरे का फायदा उठाकर भाग निकला। पुलिस ने घायल बदमाश को अस्पताल में भर्ती कराया है, उससे पूछताछ की जा रही है। पुलिस और बदमाशों के बीच यह मुठभेड़ थाना नॉलेज पार्क में हुई। नॉलेज पार्क में शारदा गोल चक्कर के आगे पुश्ता पर पुलिस चेकिंग कर रही थी। इसी दौरान शक होने पर बाइक सवार 2 लोगों को रोका गया। इस पर दोनों भागने लगे। पुलिस ने उन्हें पकड़ना चाहा तो बदमाशों ने पुलिस पर फायरिंग कर दी। दोनों बाइक से गिर पड़े। इस दौरान दोनों बदमाश बाइक से गिर पड़े। एक बदमाश पुलिस पर फायरिंग करने लगा तो दूसरा अंधेरे का फायदा उठाकर भाग निकला। पुलिस की जवाबी कार्रवाई में एक बदमाश के पैर में गोली लग गई। पुलिस ने जवाबी फायरिंग की तो एक बदमाश के पैर में गोली लग गई। पुलिस ने घायल बदमाश को हिरासत में ले लिया है।